गुड मॉर्निंग बच्चों, आज का टॉपिक है द्रवों की संरचना सिद्धांत या द्रवों की संरचना के सिद्धांत इसमें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पदार्थों की अवस्था। तो पदार्थों की तीन अवस्था होती है। एक फर्स्ट हमारे पास है ठोस अवस्था, सेकंड द्रव अवस्था और जो थर्ड है वो होती है गैस अवस्था इसमें। तो पदार्थों की तीन अवस्थाएँ ठोस, द्रव और गैस। सबसे पहले हमें इस चैप्टर में पढ़ना है द्रव अवस्था के बारे में, यानी कि द्रवों की संरचना के बारे में पढ़ना है। तो पदार्थ की द्रव अवस्था हम दो तरह से प्राप्त कर सकते हैं। या तो जो भी हमारे पास ठोस होता है उसको क्या करते, गर्म कर दे, उसके गलनांक पॉइंट तक उसको गर्म कर देते हैं, तो कोई भी ठोस पदार्थ गल कर यानी कि पिघल कर किसका निर्माण करता है, द्रव का निर्माण करता है। जब ठोस द्रव में बदलता रहता है तो इनके बीच में एक साम्य अवस्था आती है। तो इसी तरह पर, इसी प्रकार हमारे पास जब द्रव और जो गैस है, अगर किसी द्रव को हम गर्म करते हैं, उसके गलना क्वथनांक पॉइंट तक गर्म करते हैं, तो वहाँ किसका निर्माण होता है, गैस का। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे पास एक कंटेनर है और इस कंटेनर में जल भर रखा हमने, कोई भी द्रव भर रखा है। अगर इसको गर्म करते हैं तो ये जो हमारे पास द्रव है इसकी क्या बनती है, वाष्प बनती है। तो प्रारंभ में तो यही होता है कि जो हमारे पास द्रव इसको गर्म करेंगे तो इसकी वाष्प बनती रहती है, लेकिन एक समय वो आता है कि यहाँ पे वाष्प की मात्रा क्या होती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ये वाष्प क्या करती है, आपस में इकट्ठा होके संघनित होके द्रव का निर्माण करती है। यानी कि हम ये कहेंगे कि द्रव और गैस के बीच में भी कौन सी अवस्था आ जाती है, साम्य अवस्था आ जाती है। तो यहाँ पे जो हमारे पास तीन अवस्थाएँ होती है पदार्थ की, ठोस, द्रव, गैस। इसमें से ठोस और द्रव के बीच में साम्य अवस्था पाई जाती है और द्रव और गैस के बीच में क्या पाई जाती है, साम्य अवस्था पाई जाती है। अब जो द्रव है उसको दो प्रकार से प्राप्त कर रहे हैं भाई, या तो ठोस को क्या करेंगे, उसके गलनांक पॉइंट तक उसको क्या करते हैं, गर्म करते हैं, तो भी हमें द्रव अवस्था प्राप्त होती है। या जो हमारे पास गैस होती है उस गैस को क्या करते हैं, ठंडा करते हैं उसके क्रांतिक ताप पर। तो यहाँ पे हमारे पास एक तो वर्ड आया है क्रांतिक ताप। तो क्रांतिक ताप क्या होता है, वह ताप होता है जिसके ऊपर कोई भी जो हमारे पास गैस होती है वो किसमें बदल जाती है, द्रव में बदल जाती है। तो वह जो ताप होता है उसको क्या कहते हैं, क्रांतिक ताप कहते हैं। तो किसी भी गैस को अगर हम क्रांतिक ताप तक क्या करेंगे, ठंडा करते हैं, कूलिंग करते हैं, तो वो जो हमारे पास गैस है वो किसमें बदल जाती है, द्रव में बदल जाती है।
तो यहाँ पे अगर ठोस को पिघलाते हो, गलाते हो तो द्रव प्राप्त होता है। तो द्रव को ध्यान रखना, एक नाम और कहते हैं इसमें कि गलित ठोस भी कहते हैं, गलित ठोस, जो आपने पिछले वाले लेक्चर में पढ़ा होगा इसमें कि द्रव और गलित ठोस जो हमारे पास ठोस होते हैं उनके बीच में क्या समानताएं होती हैं। तो यहाँ पे गलित ठोस को कहते हैं इसको, यानी कि जो द्रव होता है उसको गलित ठोस के नाम से भी जाना जाता है। अब इन दोनों के बीच में क्या आ गई हमारे पास साम्यावस्था। इसको समझाने के लिए, यानी कि इस समय द्रव की स्ट्रक्चर को समझाने के लिए दो वैज्ञानिकों ने एक नियम दिए और जिन यानी कि सिद्धांत दिए, जिनको क्या कहते हैं, bernal, bernal व स्कॉट। ये दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने क्या दिया था, इनको समझाने के लिए सिद्धांत दिया था और इसीलिए इस सिद्धांत को क्या कहते हैं, bernal व scott का सिद्धांत भी कहते हैं या नियम भी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारे पास है द्रव और गैस अवस्था। द्रव और गैस अवस्था के को समझाने के लिए वैज्ञानिक थे आयरिंग, एक वैज्ञानिक है आयरिंग, जिन्होंने क्या दिया था, सिद्धांत दिया था, जिसको क्या कहते हैं, द्रवों का आयरिंग सिद्धांत कहते हैं। तो ठोस और द्रव को जो साम्य अवस्था है उसको समझाने के लिए जो सिद्धांत दिया गया है उसको कहते हैं bernal व scott, scott का सिद्धांत कहते हैं, जबकि इसको क्या कहते हैं, द्रवों का आयरिंग सिद्धांत कहते हैं। तो इन दोनों, ये जो दोनों सिद्धांत होते हैं ये हमें किसकी स्ट्रक्चर बताने का प्रयास करते हैं, द्रव की स्ट्रक्चर बताने का प्रयास करते हैं। तो सबसे फर्स्ट हमारे पास सिद्धांत है bernal, bernal व स्टोक या scott, bernal व scott का सिद्धांत। तो bernal और scott का सिद्धांत क्या है इसमें, तो इस सिद्धांत की अगर हम बात करें, जैसे हमारे पास कोई भी ठोस पदार्थ होता है तो ठोस पदार्थों में जो कोई भी कण है, जैसे हमारे पास ये एक अवयवी कण है, ये अवयवी कण अन्य छह कणों के द्वारा घिरा होता है। तो यहाँ पे one two three four five और सिक्स इसमें। तो अगर हमारे पास कोई भी जैसे पदार्थ ठोस है तो ठोस पदार्थों में कोई भी एक कण होता है वो अन्य छह कणों के द्वारा क्या होता है, घिरा हुआ होता है, यानी कि उनकी जो अवस्था होती है या व्यवस्था होती है वो कैसी होती है, एक सघन अवस्था होती है, या हम कह सकते हैं कि क्रिस्टलीय जो, जो ठोस होते हैं उनमें अवयवी कणों की व्यवस्था कैसी होती है, निश्चित होती है।
अब यहाँ पे छह कणों की वजह या इन छह कणों की वजह से घिरा हुआ है तो ये जो एक कण होता है ये गति नहीं कर पाता है, ध्यान रखना। और इसी वजह से जो ठोस पदार्थ होते हैं उनके कण कैसे होते हैं, एक व्यवस्थित होते हैं, निश्चित होते हैं, यानी कि गतिशील नहीं कर पाते हैं। जब हम क्या करेंगे, इसको हिट करेंगे। जब ठोस पदार्थ को अगर हम हिट करते हैं तो यहाँ पे इन कणों के बीच में लगने वाला जो अंतराणुक आकर्षण बल है उसका मान कम हो जाएगा और अंतर्नाभिक के जो दूरी है वो क्या होती है, बढ़ती जाती है। जब दूरी बढ़ती जाएगी तो एक समय वो आएगा कि इस, इस कण में से या इस ठोस में से कोई भी एक जो कण होता है वो अपना स्थान छोड़ देता है और वहाँ से क्या होता है, बाहर चला जाता है। जिसकी वजह से क्या होता है यहाँ पे कि जो छह कण थे वहाँ से एक कण क्या करता है, अपना स्थान छोड़कर चला जाता है। तो यहाँ पे जो हमारे पास कण ए था उस कण में सिर्फ कितने कण बच गए, इसके साइड में पाँच कण बच गए। जब पाँच कण बच जाते हैं तो वह स्थान जहाँ से कोई भी हमारे पास अवयवी कण बाहर गया है वहाँ पे क्या बन जाती है, एक रिक्तिका बन जाती है। इसमें क्या बनती है, रिक्तिका बन जाती है। अब ये जो रिक्तिका है ये इस अणु के आकार की होती है, क्योंकि यहाँ से क्या गया है, अणु बाहर गया है, तो यहाँ पे रिक्तिका का जो साइज होता है, जो आकार होता है, वो किसके आकार के होता है, अणु के आकार के बराबर होता है। अब अगर हम बात करें यहाँ पे इस, इस कंडीशन में, तो यहाँ पे ये जो कण है ये अपने आप को क्या करेंगे, एडजस्ट करेंगे, यानी कि इस रिक्तिका को भरने की क्या करेंगे, कोशिश करते हैं। जब भरने की कोशिश करते हैं तो ये इनके बीच में क्या बन जाएगा, एक हमारे पास अंतरानाभिक के जो दूरी होती है वो बढ़ जाती है। इसीलिए इसी जब बढ़ जाती है तो हम कहेंगे कि जो भी हमारे पास ये जो ठोस पदार्थ था अब ये पदार्थ किसमें बदल गया, द्रव अवस्था में। क्यों? क्योंकि भाई द्रव अवस्था में जब चेंज होने का मतलब क्या है कि जो भी अवयवी कण होते हैं उनके बीच की दूरी बढ़ना। तो यहाँ पे अवयवी कणों के बीच की दूरी बढ़ गई है। भाई कैसे बढ़ी है? जब हमारे पास कोई भी ठोस कण था, उस ठोस पदार्थ था, उसको हमने गर्म किया। जब गर्म करते हैं तो इनके नाभिकों के बीच की या इन कणों के बीच की दूरी बढ़ती है। जब कणों के बीच की दूरी बढ़ती है तो एक जो कण होता है वो जालक से क्या होता है, बाहर चला जाता है या इस अपना स्थान छोड़ के गैसीय अवस्था में चला जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे इनके बीच में क्या आ गई, रिक्तिका आ गई इसमें। और यही हमारे पास रिक्तिका की वजह से जो हमारे पास ठोस पदार्थ है वो किसमें बदल गया, द्रव में बदल गया इसमें। ठीक है, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और बनता है कि जैसे आपने पढ़ा होगा ठोस द्रव पदार्थ में कि जो भी हमारे पास ठोस पदार्थ होते हैं उनका जो गलनांक होता है वो कैसा होता है, तीक्ष्ण होता है। तीक्ष्ण का मतलब होता है कि एक फिक्स पॉइंट पर वो क्या करते हैं, पिघल जाते हैं, ठीक है। और जैसे आपने पढ़ा होगा अक्रिस्टलीय ठोस में पढ़ा होगा कि अक्रिस्टलीय ठोस में जो गलनांक होता है वो निश्चित नहीं होता है, एक परास में होता है, एक रेंज में होता है। तो यहाँ पे जो ठोस है उनका गलनांक तीक्ष्ण होता है, ऐसा क्यों? तो जैसे ये जो स्ट्रक्चर है ये एक ही स्ट्रक्चर नहीं होती है, हमारे पास जो कोई भी ठोस पदार्थ होता है उसमें इस प्रकार की स्ट्रक्चर बहुत अधिक पाई जाती है। जब हम इनको गर्म करते हैं तो एक कण बाहर नहीं निकलता है जालक से, यहाँ पे बहुत सारे जो कण होते हैं वो एक साथ क्या करते हैं, इस स्थान को छोड़कर चले जाते हैं। जब स्थान को छोड़कर चले जाते हैं तो अचानक से इनके बीच में डिस्टेंस क्या होता है, वृद्धि हो जाती है। और इसी वजह से जो भी ठोस पदार्थ होते हैं उसका गलनांक कैसा होता है, तीक्ष्ण होता है इसमें, ठीक। क्योंकि जो भी हमारे पास कण होते हैं वो जालक को क्या करते हैं, सभी जगह से अपना स्थान छोड़ देते हैं इसमें, और इसी वजह से उनके जो गलनांक होते हैं वो कैसे होते हैं, तीक्ष्ण होते हैं। अब यहाँ पे जो ठोस अवस्था है, अगर हम सॉरी जो द्रव अवस्था है, अगर हम उसकी स्ट्रक्चर देखते हैं तो उसकी स्ट्रक्चर हमारे पास कुछ इस प्रकार होती है कि जैसे यहाँ पे कण था हमारे पास ए, तो एक कण हमारे पास ए है, ए है, ए है। इस कण के पास की बात करें तो यहाँ पे इस कण के साथ कितने छह जो अवयवी कण होते हैं वो चारों तरफ उपस्थित होते हैं। अगर हम इसको गर्म करते हैं तो यहाँ पे किसी भी कण में से कोई भी अपना एक जो कण होता है वो अपना स्थान छोड़कर चला जाता है, तो वहाँ पे क्या बनती, रिक्तिका बन जाती है। तो इसी तरह पूरे जो हमारे पास द्रव में या हम कह सकते हैं गलित ठोस में कुछ रिक्तिकाएँ पाई जाती हैं और कुछ पाए जाते हैं अवयवी कणों की निश्चित अवस्था। जैसे अगर हम इसकी बात करें तो इस समय यहाँ पे कोई भी रिक्तिका नहीं है, तो इसकी जो आकृति, इसकी जो संरचना होती है वो किसके बराबर होती है, ठोस के बराबर होती है। भाई कैसे बराबर है ठोस के? क्योंकि एक कण को कितने कण घेरे हुए हैं, छह कण। यहाँ पे कितने हैं, छह कण इसमें। और द्रव की अगर बात करें तो यहाँ पे क्या पाई जाती है, रिक्तिका पाई जाती है। तो यहाँ भी क्या होती है, किसी में एक रिक्तिका पाई जाती है। मतलब जो संपूर्ण जो द्रव होता है उसमें दो प्रकार की प्रॉपर्टी पाई जाती है। कौन सी कौन सी पाई जाती है? एक तो ठोस के अनुसार इसमें पाई जाती है प्रॉपर्टी। मतलब ठोस में क्या था कि एक जो कण था वो अन्य छह कणों के द्वारा घिरा होता है, तो द्रव में भी तो घिरा होता है।
ठीक है, लेकिन ध्यान रखना इनका घनत्व किसकी, ठोस की तुलना में थोड़ा कम होता है। यहाँ पे जो आकर्षण बल, बल लग रहा है इस समय इन छह कणों में, यहाँ पे क्या पाया जाता है, इससे कम पाया जाता है। ठीक है, और इसी वजह से यहाँ पे जो हमारा हमारे पास जो द्रव है वो दो प्रकार के प्रॉपर्टी शो कर रहा है, यानी कि यहाँ पे साम्य अवस्था है। ये जो पदार्थ है ये किसकी तरह, ठोस की तरह और किसकी तरह काम कर रहा है, द्रव की तरह काम कर रहा है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है इसमें कि जो आपके पास कण होते हैं किसी भी इसमें द्रव में, वहाँ पे उसका कुछ भाग ठोस की तरह संरचना को दर्शाता है और उसका कुछ भाग क्या होता है, द्रव की तरह संरचना को दर्शाता है इसमें। तो ये जो हमारे पास टॉपिक था ये था bernal और स्टोक का नियम। और यहाँ पे ध्यान रखना कि यहाँ पे जो आपको पास अवस्था मिलती है, यानी कि सॉरी जो ठोसों का जो गलनांक होता है वो कैसा होता है, तीक्ष्ण होता है। इसी के साथ अगर कोई भी ठोस पदार्थ है तो कोई भी ठोस पदार्थ में कोई भी कण होता है वो छह कणों के द्वारा क्या होता है, घिरा होता है। तो इनमें समन्वय संख्या कितनी पाई जाती है, छह पाई जाती है इसमें। ठीक है।